हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताना शुरू करूंगी cold war के बारे में, यानी कि शीत युद्ध के बारे में। जो शीत युद्ध है इसकी शुरुआत कब हुई थी और इसका सही मायने में अर्थ क्या है और ये कब से कब तक चला। जो शीत युद्ध है इसकी शुरुआत जनवरी 1947 से दिसंबर 1989 तक हुई। जो अमेरिका है और जो रशिया है, ये दोनों जो देश हैं इनके बीच में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो तनाव की स्थिति थी उसे ही cold war के रूप में जाना जाता है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान रशिया, अमेरिका और ब्रिटेन, इन तीनों देशों ने धुरी राष्ट्र के साथ में यानी कि जर्मनी, जापान और इटली, इनके खिलाफ मिलकर संघर्ष किया था। लेकिन जैसे ही world war, second world war खत्म हुआ तो इन देशों के बीच में जो मतभेद है वो खुलकर सामने आए, यानी कि रशिया और जो अमेरिका है ये आपस में बट गए। जो रशिया है वो साम्यवाद की तरफ और जो अमेरिका है वो पूंजीवाद की तरफ बढ़ गया। पूंजीवाद यानी कि कैपिटलिज्म और साम्यवाद यानी कि सोशलिज्म। इन ये जो दो देश हैं ये दोनों अलग-अलग अर्थव्यवस्था की तरफ मुड़ गए और यही इनके बीच में एक तनाव की स्थिति का कारण बना। अब ये सवाल आता है कि जो शीत युद्ध है इसका क्या अर्थ है। जो शीत युद्ध है ये वास्तव में अस्त्र शस्त्र का युद्ध ना होकर केवल धमकियों तक ही सीमित युद्ध माना गया है, यानी कि आज तक इस युद्ध में एक बार भी अस्त्र शस्त्र का प्रयोग नहीं किया गया। इसमें केवल कागज के माध्यम से, पत्राचार के माध्यम से, रेडियो, टेलीविजन, इन सब के माध्यम से ही एक दूसरे पर प्रहार किया गया है, यानी कि ये आपस में एक दूसरे पर धमकियों से युद्ध करते हैं, एक दूसरे पर कटाक्ष करते हैं और एक देश दूसरे देश को नीचा दिखाने का भरपूर प्रयास करता है। अब ये सवाल आता है कि जो शीत युद्ध है इसकी शुरुआत कैसे हुई थी। तो इसकी शुरुआती जो लक्षण थे वो नाइनटीन सेवेंटी, सेवनटीन में ही उभर कर सामने आए थे, लेकिन तब ये बात जो थी वो धीमी पड़ गई। फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के खत्म होने के बाद में जो दोनों देश हैं वो आपस में बट गए और इन दोनों देशों में शीत युद्ध जैसे लक्षण पैदा हो गए। जो शीत युद्ध है वो वास्तव में आ, मतलब अस्त्र शस्त्र का युद्ध तो नहीं था, परंतु फिर भी जो शीत युद्ध है इसने लोगों के मन में डर और अविश्वास की भावना को पैदा किया। अब ये सवाल आता है कि जो शीत युद्ध है इसका विकास क्रम कब से कब तक रहा था। जो शीत युद्ध है इसका जो विकास क्रम है, इसका जो पहला चरण था वो 1947 से 1953 तक रहा था और जो शीत युद्ध का दूसरा चरण था वो 1953 से 1963 तक रहा। शीत युद्ध का जो तीसरा चरण था वो 1963 से 1979 तक रहा। शीत युद्ध का जो चौथा चरण था वो 1979 से 1989 के बीच में रहा है। तो आज की क्लास हमारी यहीं खत्म होती है। I hope आपको मेरी क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी क्लास पसंद आती है और आप इसी तरह से हमारी और वीडियोस भी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारी वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।